बिसमिल्य रख्मानी रहीं हेलो अस्सलाम लेकूं वीवर्स क्या आले हम सब के और आज मैं बनाने जा रहे हूं वीफ कौफटा जो बहुत ईसी है वीफ कौफटा खड़ी हम बनाएंगे बहुत ईसी है बनाना और बहुत टेस्टि बनेगा जो मेरे चैनल पर भी नियू है यहाद काले मर्चे दीनद बारिक काड़ केट कर दी है एक प्याज मैंने बारे काड़ के चौप कर दी है और यह उसी में बिराओन प्याज और यह उसी में डाला है ताके हम आप चाहें तो कुटी भी अट कर सकते हैं यह हस्बेजाएक आप नमक एड़ करें इसके अंदर एक चमच मैंने नमक एड़ किया है और थोड़ी सी दूर चुटकी के बराबर में ने हल्दी एड़ कर दिये ताकि जो हमारे कौफतो का कलर है बहुत अच्छा है हरा दनिया भी एड़ कर दें इसके अंदर और इसी ताना मसाला और कीमा और अगर आप चाहें तो चौपर में इस सब मसाले एड़ करके भी अच्छाना मिक्स कर सकते हैं और जैसे ही मिक्स हो जाएंगे फिर हम इसको चोटे-चोटे से बावल जानी कोफतो की शिकल में बना लेंगे यह आप देख सकते हैं मैंने इतने बड़े रख करने के बाद और कौफते इंशालला आपके भी नहीं तूटेंगे अगर आप मेरी रेसीपी को फोलो करके बनाएंगे और आप देख सकते हैं यह अच्छे तरह हो रहे हैं हमारे और इस तरह मैंने गॉल्डन फ्राई करके इनने निकाल दिया है और इसी वाहिल में मैंने इ अच्छे पाउडर है और नमा खे और गरम मसाला विसा वादनिया और यह हमारे वकाली मिर्चे नाल मिर्चे और थोड़ा सा कोर्मा मसाला में एक चमाच ताके अच्छी से कुछ भुआए और इसी में हम एट कर देंगे अपने टिमाटर हरे मर्चों में जहां हमारा यह मसा अच्छा पन मसाले का गतम हो चुका है और आप देशकते हैं सारा आइल पानी तो आएट करेंगे अच्छी तरह हमारा मसाला भुआ चुका है कच्छा पन मसाले का गतम हो चुका है और आप देख सकते हैं सारा आइल उपर आ गया है और मसाला भी हमारा चुतना बहुत चुका है अब जो मैंने फ्राई जो कौफते का लखे थे अब वो मैंने इसके अंदर एट कर दिया है और इसी में थोड़ा सा आप अगर चाहें गरेवी जादा बनाने के लिए तो आप और थोड़ा सा पानी ओष्था कल दिजिएगा ताके कफी करों में गरेवी वाले जादा खाय जाते हैं यानि शॉर्वे वाले तो आप पानी अट कल दीजिएगा मैंने थोड़ा बुना रखा है इसलिए मैंने थोड़ा पानी आट किया इसके अ अंदर और इसको मैं पार दस मिनट के लिए हलकी आज पे रख दूँगी ताकि यह अंदर से भी अच्छी ताना कुछ हो जाए हरी मिर्चे हरा दरीया उपर से एट करें चाहें तो आप गरम असाला भी एट कर सकते हैं लेकिन मैंने अंदर ही एट किया है और यह आप देश सकते हैं इसका लोक बहुत जबादस हमारे कौफ से तयार हो गए हैं बहुत यमी से और बहुत रेडी हो गए हैं जल्दी से अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज मुझे लाइक शेर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मैं आपके लिए और भी यमी यमी से असानी से कोई रेसिपी आप लोगों से शेर कर सकूँ आप इसका लोग देख सकते हैं कितने टेस्टी और कितने जबादस इतने चल्दी तैयार हो गए अपनी दुआ में याद देखें अल्ला हाफिस